हाई वेलकम टु मैं व्लॉग तो क्यों सब लोग तो ये वाला वीडियो है डे वन का शिकागो में तो हम लोग सुबा में उठके नीचे जो कैफे है ना हम लोग वो देखने कर थे कि हमाप पर कॉफी है कि नहीं आप पर चाही तो नहीं मिलती है लेकिन तो रूम में कॉफी म नहीं है शुगर भी नहीं कुछ भी नहीं है इसलिए हम लोग नीचे काफे में गए थे कि वहां पर असी वाली कॉफी मिलती है के नहीं तो फिर हम लोग नीचे गए ना तो फिर वहां पर भी ब्लाक कॉफी थी तो फिर वहां लोग को किसी को अच्छी नहीं लगती हम जब देख रहे थे कहा जाना है और हम लोग ने बुक किये थे तो फिर जब तक यह बुख रही थे तो अब तक हम लोग ऐसे बैठे थे और फिर जब आगई तो नीचे चले गए तो जैसे मैंने बूला था ना कि यहां पर थंडी थी तो फिर जो भी आउटफिट पिना रहे तो फिर यह उसके लिए स्कुर्ट और टॉप जैसा था यह वाला तो यह हमारी उबर आ गई और हम लोग ना उसका स्ट्रोलर लेकर सब जगा जा रहे थे क्यूंकि अगर कभी उसको नीद आ गई तो फिर वह आराम से स्ट्रोलर में सो सकती है और अच्छा रहता है वह आरा हम दिन तक ट्रावल कर सकते हैं सिफ वह पास बताकर लेकिन हम लग ने वह पास नहीं लिया था और जैसा हम धिला था भार बहुत थंडी भी थी तो फिर ना हम लोग मुजिएम में आ गए थे मुजियम देखने के लिए तो फिर यह मुजियम बहुत अच्छा था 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 थ के लिए तो यह वाले जो म्यूजियम की टिकेट कुछ है ना 30 के 35 डॉलर्स थी लेकिन हम लोग ने हमारा कार्ड आइडी कार्ड बताने से ना वो लोग फ्री में जाने देते हैं और डिस्काउंट भी मिलता है तो हम लोगों जब टिकेट में लिना तो टिकेट के साथ में एक म्यूजियम का मैप मिला था तो यह जो म्यूजियम में बहुत बड़ा है पूरे तीन या फिर चार फ्लोर्स का है तो पूरे चार फ्लोर में कि कौन से चीज कहा है और क्या क्या देखना है वो पूरा मैप में ह तो यहां पर अलग अलग जन थे सब्सकेल हम लोग यहां पर आ गया थे स्टैंस डोनट्स तो यहां पर से हम लोग ने ली थी कॉफी तो यह जो स्टैंस डोनट है यहां के बहुत ज़ादा फेमस है, यहां पर हर जगा पर स्टैंस डोनट के बहुत सारे आउटलिट है और यहां पर नाम था शिकागो मुजिएम आफ इंडस्ट्री एं साइंस तो यहां पर नाम शिकागो में बहुत सारे मुजिएम है, फिल्ड मुजिएम है, आर्ट मुजिएम है, पेंटिंग वाला स्रिफ मुजिएम है तो हम लोग फर्स डे पर यह वाली मुजिएम में गए थे तो यह वाला जो एरिया ना वो फूड कोड था इसके काफे के बाजू में तो फिर हम लोग ने यहां पर से ब्रेक्फस्ट कर लिया था ब्रेक्फस्ट करने के बाद में हम लोग आ गए थे यह वाले जोन में तो फिर यहां पर है ना जो ग्लेशियर्स जो आइस मेल्ट हो रहे है और्स के उपर उसको सबको एक्स्पेन कर रहे थे ऐसे वीडियो और छोटे से क्लिप्स के तरू और फिर बाद में यहां पर एक छोटा सा चोटा सा नहीं बड़ा आइस जैसा पड़ा था और हाँ यहां पर तो बहुत सारे म्यूजियम्स है शिकागो में लेकिन यह वाला जो म्यूजियम है वो सबसे जादा फेमस है और यह बहुत जाद बड़ा भी है क्योंकि हम लोग 10 या फिर 11 बज़े से आयता है तो फिर हम लोग को 2-3 बज़ गए थे हैं यहां से निकलने के लिए तो यह पूरा इतना बड़ा ना बरफ का बना है और बहुत जादा थंडा था यह फिर उसके सामने था साइकल वाला सेक्शन जैसे पुराने जमाने में कैसी टाइब की साइकल थी और कैसी साइकल की सीट थी और जैसे हेलमेट वो सब होती ना फिर यह वाला उसका सेक्शन था तो बहुत जादा अच्छे अच्छी साइकल लग रही थी सब और यह सब है ना लग लग टाइप की साइकल की सीट है साइकल का टायर फिर हैंडल वो सब है यह सब साइकल के पार्ट्स थे यहांपर पार्ट्स और फिर जब हम लोग यह साइट पर आगेते हैं तो फिर यह साइट पर जितने भी नाच्रल फिनॉमेन होता है जिसे आपलाइंच फिर श्कलिऩवलेंग ऐसे न कर साइकलोन टोरनाडो यह सब जो भी डिजास्टर्स उते हैं तो फिर उस्के पीछे जो साइन्स था है वो यहाँ पर सब बताते तो यह avalanche है avalanche में क्या होता है जब भी शायद से land slide के जैसा होता है तो यह दो type होता है एक बरफ वाला और एक मिट्टी वाला अगर पहाड़ पर से पुरी मिट्टी नीचे slide होती है तो फिर वैसा था तो यह बता रहा था कि fast और slow कैसा slide होता है और फिर यह है कि cyclone कैसा generate होता है उसका airflow वो सब बता रहा था तो फिर मैं आगे जाके बताती हूँ कि कैसा था वो तो यहाँ पर रहना ऐसे सब switches दिये थी A, B, C, D, E, S वाला तो फिर हम लोग airflow को control कर सकते था हम लोग जितना airflow fast करते हैं तो उतना जादा यह गूम रहा था और फिर उसकी बाज़ों बेन ऐसे beats वाला section था उसको beats को ऐसा गोल घुमा कर mix करना था तो मुझे लगा कि Ariano को अच्छा लगेगा भी नहीं देख रही थी और फिर हम लोग आ गया गए तो फिर यह वाला जो section था वो सारी lights का था तो हम लोग ऐसा टच के थरू हम लोग यह जो लाइट भूम्टिया उसको control कर सकते हैं उसका color control कर सकते हैं तो जितना भी slide करो नहीं तो फिर वो light का उपर का color change होता है और फिर नहीं यहां पर एक ऐसा रूम था तो फिर हम लोग वहाँ पर जाके जो light है वहाँ पर change कर सकते थे अंदर controls थे switches थी अंदर तो यह लोग अंदर खड़े रहें के lights change कर रहे थे और मैं यह लोग कर वीडियो और photos ले रही थी तो देखो ऐसी lights change होती है और यह जो museum का सबसे अच्छा वाला partner यह था यह था mirror maze यानि जो mirror वाली बुल बुल रहे होती है वो थी तो फिर यहां पर हम लोगों बहुत जादा मजाया है और यह बहुत जादा confusing थी कि समझ में नहीं रहा था कि कहां से लोग आ रहे है तो फिर एक बार तुम मैं नहीं हना और आरियानों को देख रही थी और आवाज दे रही थी मुझे लगा वो लोग सामने खड़े लेकिन वो लोग mirror में दिख रहे थे तो बहुत जादा मजा रही थी और सब लोग एक दुसरे से टकरा रहे थे mirror से टकरा रहे थे तो वो बहुत जादा fun part था और मैं शायद से यहां पर एकदम आराम आरम से record किया है कि मैं खुद टकर जानी जाओ और यहां पर ना lights भी ऐसे एकदम अजीब सी थी ना तो फिर और ज्यादा difficult हो रहा था ढूंगने में के कहां है रास्ता अजीब करें तो फिर हम लोग को जब एक्जिट मिल गई तो हम लोग बहार आए तो फिर बहार ना ऐसे सब साग्रास ऑपर बटरफ्लाइ ऐसे सब इंसेक्ट्स दिखते थे हम लोग अगर यह स्लाइड करें तो और फिर यह जो है ना यह साइट पूरा coal mine वाला था कि कोला कैसा बनता है कैसा extract करते वो सब था लेकिन उसकी एक्स्ट्रा टिकेट थी तो फिर हम लोग वहां पर नहीं गए थे फिर हम लोग गए थे यहां पर यह जो है ना यह पूरा पुराने जमाने में कैसा था यहां प जो पानी का नल और बेसन होता है वैसा था और फिर फ्रूट्स की दुकान, कपड़ों की दुकान ये सब वैसा था तो फिर यहाँ पर आकर ने एकदम जैसे प्रिंसेस की मूवी देखते है कोई तो एकदम पुराने जमाने की कैसी लगती है वैसा लग रहा था और यहाँ पर एक फेरी कासल भी था तो फिर मैं वहाँ पर जाने के लिए बहुत जाथ एकसाइट थी वो इसके नीचे वाले फ्लोर पे था तो फिर मैं सब को बार बार बोले थी कि जल्दी से फेरी कासल में जाना है फेरी कासल में जाना है लेकिन फिर ना वहाँ पर जाकर म इतना खास नहीं था बस एक बड़ा सा कासल बना था और इतना अच्छा नहीं था मुझे तो लग रहा था कि कुछ ऐसा डिजनी लाइंड के जिसा कुछ अच्छा सा होने वाला है और फिर यह जो है ना यह लोग ने बनाए कि शिकागो का जो डाउन टाउन है वो कैसा लगता है तो यह है में जो ब्लैक वाली बिल्डेंग है ना वो है शिकागो 360 तो फिर हम लोग उसके सबसे उपर जाकर observation डेक और वह सब होता है तो फिर हम लोग को पुरी सिटी देखने मिलती है यह आपर से फिर उसके बाद में यहां ऐसे इंजिन जैसे बना था तो हम लोग को लगा कि हम लोग अंदर जाकर बैठ सकते लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था और यह जो है ना कोई है नहीं वो बस एक ऐसा statue जैसे बना है तो ऐसा लग रहा था कुछ रियल है तो यह था castle और उसके अंदर ना अलग-अलग rooms बने थे एकदम छोटे-छोटे से जैसे toys वाले रूम होते ना वैसे तो बस इतना ही था यह फिर वाईसे हम लोग आने के बाद हम लोग को बाहर दीखा था एक फार्म वाले एरिया था तो फिर वह फार्म वाले एरिया में सारे फार्म अनिमिल्स थे और गाई का दूड कैसे निकलता है मशीन से फिर जो भी process होता है गाई का जो digestion बिच्छा करना था उर्फ लोग अगर बटन प्रेस करते हैं तो यह पुरी मशीन वर्क कर रही थी तो अभी बस एसी टेकनोलोजी से गाय का दूद निकालते हैं अथ से हाथ से भी शायद से नी निकालते हैं यहां पर तो जैसे मैंने बुला था कि यह वाला एरिया पूरा फ फिर हम लोग आगे चले गए तो था एक प्ले जोन बच्चों के लिए लेकिन हमारा बच्चा तो सो गया था हम लोग बस रिक्वेस्ट करके अंदर गए थे देखने के लिए कैसा था प्ले जोन तो ये है पूरा प्ले जोन और प्ले जोन एकदम कुछ अलगी टाइप का था जैसे नॉर्मल हम लोग जाते हैं प्ले जोन में वैसा वाला नहीं था जैसे जंपिंग और बॉल्स अपर देखने लेकिन ये थोड़ा सा साइन्टिफिक प्ले जोन था फिर नहीं यहां पर ऐसी स्क्रीन थी तो फिर हम लोग जो डिरेक्शन में हाथ गुमाते थे नहीं वो डिरेक्शन में से पुरे बॉल्स उपर ऐसा जा रहे थे और butterfly वाली भी screen थी तो हम लोग अगर खड़े हो जाते हैं तो फिर हमारे उपर हमारे हाथ के उपर हमारे shoulders के उपर butterflies आ रही थी ऐसे वाला तो जैसे यह वाला play zone था न तो फिर यहाँ पर ऐसे स्टोरी बुक जैसा बना था मतलब रियल स्टोरी बुक बोल सकते हैं और स्टोरीज लिखी थी यहां पर फिर यह वाला न अंडर्ग्राउंड वाला रीजिन था उसके अंदर सब्मरीन वह सब थी तो हम लोग जब ऐसे नीचे हैं तो फिर ऐसे लग रहा तो कोई खूफिया मिशन चालू है कैप्टेंस थे मलब जो बने हुए कैप्टेंस थे फिर बाद में ऐसे सब स्क्रीन और सीक्रेट मेसेज हम लोग टाइब कर सकते हैं वहां पर ऐसे सारी चीजे थी और यह इतनी बड़ी सब्मरीन बनी थी नीचे और ऐसे टेलफोन थे फिर बाद में स्क्रीन बनी थी तो फिर अगर हम लोग कुछ टाइब करते हैं तो ना नॉर्मल वाला करते हैं तो फिर वह ऐसा सीक्रेट कोड लाइंग में जाती थी तो फिर हम लोग ने करके देखा था वह भी यहां पर आने के बाद ने ऐसे लग रहा था कि हम लोग कोई सीक्रेट मिशिन पर जा रहें और यहां अगर पर आने के बाद ने एसे लग रहा था कि अगर लोग कोई कैप्टन भी हम लोग को मिशिन करने वाला है कि मिशिन क्या है फिर उसके बाद में हम लोग आ गए थे बहार और फिर बहार आने के बाद में हम लोग ने बुक करा दी थी उबर और फिर हम लोग गए थे डाउन टाउन में जो है में एरिया यहां का तो वो तो बहुत जाद तो चलो देखते हैं हम लोग सेकेंट प्लेस हम लोग ने क्या एक्सप्लोर की तो डाउन्टाउन की जो सारी बिल्डेंग से दिखना स्टार्ट हो गई थी तो हम लोग को सबसे पहले जाना था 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 शाम के टाइम पर गए थे तो फिर हम लोग को दोनों व्यूज मिले थे ऐसा देन वाला भी और फिर बाद में जब सारी सिटी लाइट अप हो जाती है वो वो टाइम कर तो हम लोग पहुच गे थे डाउन्टाउन और फिर हम लोग थोड़ा सा वॉक किये और बहुत जादा थ सब कुछ मिलता है सारी चीजब की दुकान और कपड़ों की दुकान सब कुछ यहां पर था तो बहुत जादा अच्छा लग रहा था यहां पर आकर और यहाँ पर आने के बाद ना मैंने पहली बार इतनी बड़ी बड़ी बिल्डेंग्स और इतनी बड़ी सिटी देखे तो excitement level तो कुछ और लगी था फिर बहुत जादा थंडी थी तो फिर हम लोग को एक दुकान दिख गई थी चॉकलेट वाली तो हम लोग यहाँ पर गए थे देखने के लिए किया क्या है और यहाँ पर इतनी सारी colorful type की candies, chocolates थी तो बहुत जादा अच्छा लग रहा था यह देखकर तो एकदम ऐसा लग रहा था कि हम लोग ना चॉकलेट वर्ल्ड में आगए ऐसा लग रहा था लेकिन यहाँ पर एक चीज़ थे कि हम लोग ना ऐसे सिंगल पाकेट नहीं ले सकते थे जो भी लेना थे तो फिर ज्यादा बल्क में उठाना था ऐसा था तो यह सारी इतनी कलरफुल कैंडीज फिर चॉकलेट्स चुइंगलम्स यह देखकर तो मैं पागल हो गई थे एक दम बहुत जादा अच्छा लग रहा था यह और है ना जैसे कलर अलग अलग लग लग रहे ना वैसे उसके फ्लेवर्स भी अ तो यह है डाउन टाउन में और फिर यह वाली वाल पे न सारे लॉलीपॉप लगे थे लेकिन पहले तो ऐसा लग रहा था कि नटली है लेकिन सारे असली लॉलीपॉप है और फिर यह सारी जो चॉकलिट्स देखे ना मेरे से कंट्रोल नहीं है तो फिर मैंने खोल कर एक खाली थी तो कैंडी वो सब चलता है लेकिन ऐसे चॉकलिट्स देखती ना तो फिर मैं कंट्रोल नहीं कर सकती हूँ और सबसे अलग तो मुझे यह स्पाइडिल वाली ब्लैक कलर की कैंडी थोड़ी अलग लगी थी इसलिए मैंने खोल कर देख रही थी इसको तो यह न मैंने उठा के खाई थी यह मिल्क चॉकलेट थी बहुत जादा टेस्टी थी तो यहां पर ना सिफ चॉकलेट और कैंडी नहीं थी तो फिर जो भी चॉकलेट का ब्रैंड ना उसके ब्रैंड के डिलेटेड कॉप्स फिर बॉटल्स टॉइस ऐसे सब भी था टीशिट्स भी थे और फिर इसके बाद भी ना हम लोग बहुत सारी जगा पर गए थे तो फिर यह वाला वीडियो बहुत जादा बड़ा हो गया है तो फिर आज का वीडियो इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब